कांकेर जीला के चरामा विकास कंड के ग्राम गाडा गवरी मा एक 40 बच्छर के महिला अनीता बाई पढ़ते हा समाज के लोगन संग कलेक्टोरेट पहुँच मीडिया ले रूबरू हुआर बताईज के उकर पती राम सी पढ़ते हा बीमार रहीज और बीमारी के चला तोकर 28 29 के निधन वोगर जेकर बाद महिला हा गाऊ मां के मुख्या मन कहे के ओह दुसर धर्मा जा थे कर ले सावला गां माडफफन क पत्ता के जमीन मा दफ़ण के वर तियारी करत रहीज त्पिर गां के लोगन और पहले कि अगर गाउं मा सवल दफन करी ता जेसी भी ले सवल खोट के फेंक देह जाई महिला हट डर के घटना के जानकारी चरामा थाना मन दिन ता पूलिस के समझाए मगलो गाउं आला मन नहीं मानें जो करबाद महिला हाद जीसे तैसे करके अपन पती के सवल ला चरामा ले जाके अंतिम संस्काल करी उकरबाद कलेक्टोरेट पहुच गाउं आला मनूपर आरोप लगाथ कलेक्टर ला घ्यापन दे के मामला के जाच कर दोसी मनूपर कारवाही करे के मांग करी पतिक खतम हो गया ना? जै तो गाव अलमान अभूदी कि यहां गाव में नियु देन आशी थाई तो मैं अधिया मर जमीन में लेजु ऐसी कही कि तो जमीन भी गल नियु देन आशी कही थी ड़िए जमीन कों बोला गावला मन बोली अच्छा कारंग के लिए लिए जाहा विसाइन हरो ऐसी कहा कि नब बोली तो बात में खा कर दो लिए चाहरामा लेजें समस्या लेकर आए हैं, 28 तारीक को ग्राम गर्ण मारागवरी में एक बेटी का मृत्तु हो गया, और जब उसका मृत्तु होने के बाद में उसको गाउ में दफनाने के लिए हम कोसस किये, तो गाउ के लोगों ने वहां पे दफनाई नहीं दिये, फिर बोला गया है कि हम सिवी से उस मुर्दा को मुर्दा खम उखाड लेंगे, तो वह इसलिए क्लेटर मुदा के पास में आया हूँ, आदमी को स्वतनतरता का जीने का दिकार है, स्वतनतरता का दिकार है, अधी आदमी मर गया तो अपने जमीन में उसको दफनाने नहीं दिया जा रहा है, तो झाल झाल झाल